बिहार के जो कई पुराने जो प्रोजेक्स जो 11-12 साल से जो लुके हुए थे उसको लेकर करके इसको स्पीडियाइट कराने के लिए बाची तुई मांग ये हुई है कि बिहार में एक भी अभी तक एक्सप्रेस वे नहीं नहीं इसके तो विज्यानिकों का योगदान है विज्यानिकों का ही योगदान रहा है और उनको हम धन्यवाद देते हैं न चाहिए साथी साथ कई ऐसी योजनाय जो हैं बेहार में जो प्रोजेक्ट है वो फिलहाल किस तरीके से कार हो रहे हैं तेजस्वी आदो ने नितिन गडगडी से मिलकर तमाम चीजों को लेकर जानकारिया दिया आपको मालूम हैं तेजस्वी आदो ना सिर्फ बेहार के कहा था कि तेजस्वी आदो जितना मांगेंगे उससे जादा कहीं देंगे हम तो तेजस्वी आदो ने नितिन गडगडी से बिहार में एक्सप्रेस्वे की मांग किये पुराने प्रोजेक्ट को लेकर बाचित हुई है तेजस्वी आदो ने दिल्ली में मुलाकात के बाद स साथ इस तरीके से कल चंद्रायन 3 की लेंडिंग हुई है सफल लेंडिंग हुई है बैग्यानिकों को बधाई भी दिया है क्या करें तेजस्वी आदो जराओ सुनिए बिहार के जो कई पुराने जो पुर्जेक्स जो 11-12 साल से जो रुके हुए थे उसको लेकर कि इसको स्पीडियाइट कराने के लिए बात सीथ हुई है और सबसे महत्पून मांग ये हुई है कि बिहार में एक भी अभी तक एक्सप्रेसवे नहीं है नहीं हमी तरह कि बात एक्सप्रेसवे का जो है वह डिमांड किया है पिशल मार बिहार आए थे तो बक्र से 1 धा। उसको खहां गया था कि भागिल पूर्टक कर दे ले लेकिन एक एक्सप्रेसवे हम लोग चाहते़ है वह हो तो उसके लिए भी वह पॉजिटिव नजर विज्ञानिकों का योगदान है और उनको हम धन्यवाद देते हैं हमारे देश के सबसे प्रटिस्टित लोग है और उनका जो काम रहा है देश का नाम उशा किया है तो बिहार के उख मुख्यमंत्री तेजस्वी आदो को आप सुन लेते दिल्ली में तेजस्वी आदो ने नितिन गड़गडी से मुलाकात किया है इस मुलाकात के बाद तेजस्वी आदोने साब तरपर बताया है कि उन्होंने बिहार में कई अलग अलग जगों पर expressvay की मांग किये साथी साथ आपको बता दें कि तेजस्वी आदोने चंद्रयान 3 को लेकर किंद्र सरकार पर प्रहार की आयका है कि होर लेने की क्या बात है ये तो देश के बैग्यानिकों ने कमाल कर दिखाया है अब मोदी जी की जब बात हो तो उन्होंने तो इस्रों का बजट ही कम कर दिया फिराल आप प्रिड़े विहार ने उसके साथ बने रहें धन्य बात